बहुत सपेशल सा लच्छा प्रांठा बनाएंगे आज हम यह है गेहूं का आटा जिसको मैंने गून का रखा है तो यह से अजीफ में हम बनाएंगे once magic masala लच्छा प्रांठा बहुत ही delicious बनता है बहुत easy है बनाना लच्छा प्रांठा बहुत easy वे से हम बनाएंगे यह दिखे एक बड़ी सी प्रांठे के लिए मैंने लोई ले ली अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा आटा डोस्ट कर दूँगे इसको अच्छे से हम फैला लेंगी आटा लिए अच्छे से अटे को अब यह है देसी की हिए आप चाहें तो इस पर बटर जenviron्ड पही ही लगा सकते हैं मेल्टेट बटर इसको अच्छे से देसी ही को में फैला दोओगी और अब इस पर हम डालेंगे मैजिक मसाला ये है मैगी का मैजिक मसाला ये प्रॉंठा बहुत बढ़िया बनता है अच्छे से डस्ट कर लेंगे इसको मसाले को और अब इस पर मैं डाल दूँगी पाइसी बनाने के लिए ये है लाल मिर्ची मैजिक मसाले में थोड़ा सा नमक होता है अगर तो आपको दाल के साथ ये किसी सबजी के साथ खाना है तो आप इसमें नमक अगर आपको ये प्रांथा बटर के साथ खाना है तो आप इसमें इस टाइम पर हलका सा नमक डाल लीजे अच्छे से brush की help से मैंने इसको mix कर दिया spread करने के बाद चाहे तो आप knife ले लीजे ये है मेरे पास pizza cutter तो यूँ मैं इसको ये लंबी-लंबी strips में cut कर लूँगी ये देखिए अब इसको हम यूँ इकठा करना शुरू करेंगे ये इस तरह से lines मैंने लगा दी न तो अब इनको यूँ इकठा कर लेंगे ये लिखिए इकठा कर लिया अब इस तरह से हम इसको यूँ फोल्ड कर लेंगे और बिल्कुल हलके हाथ से प्रेस कर देंगे थोड़ा सा यूँ हाथों पर फैला कर इस पर हम सुखाटा डस्ट करके इसको बेलन की हेल्प से थोड़ा सा फैला लेंगे अच्छे से फैलाने के बाग इस पर मैंने हलका सा पानी लगाया प्रांथा हमारा बहुत ब्यूटिफुल दिखे तो इस पर मैं थोड़े से यूँ चिली फ्लेक्स डस्ट कर दूँगी और इस तरह से इसको प्रेस कर देंगे आप चाहें तो इस पर कसूरी मेथी भी लगा सकते हैं बस इसको अब हम पकने करिए रखेंगे यह यूँ हलके हाथों से मैंने इसको उठाया और यह इसको हम डाल देंगे तवे के उपर देशी घी के साथ ही इसको मैं प्राय करूंगी देशी घी में यह पांथा बहुत बढ़िया लगता है दोनों साइडों को अच्छे से क्रिस्पी होने तक हम पकाएंगे यह देखिए जैसे जैसे हम इसको फ्राय गरते जाएंगे इसके जो लच्छे है वो अपने आप खुलते जाएंगे और फ्रेंड्स यह बहुतने लच्छे बढ़िया बने हैं मज़ेतार सी प्रांटी बनकर बिल्कुल रेडी है तो